कि असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूं महमद कास्यम और वेलकम करता हूँ हों किचन कार्डन यूट्यूब चैनल पर जब दोस्ता अज हम सीड्लिंग करने लगे हैं वाटर मिलन की तर्बूज की तो लिए ट्रेय में कोको पीट घर लेते हैं और कोको पीट में मैंने कंपोस्ट मिक्स करिए आल्रेडी पहले ये कंपोस्ट मिक्स करके रखिए तो चिलिंग ट्रे भर के इसीड डालते हैं दोस्तों पहले हम होल कर लेंगे थोड़े छोटे छोटे दोस्तों होल करने के बाद हम एक एक करके सीड डालेंगे एक एक होल में एक एक ही सीड डालेंगे हम जितने भी सीड हम सब डाल देंगे एक एक होल में एक एक सीड जोस्तों सीड डाल के हम ओपर उनको थोड़ी कोकोपीट से दोबारा कवर कर देंगे और यह वीडियो इंशालला दोस्तों आपको कम्प्लीट वीडियो लिखांगा और यह मेरा पहले एक्स्पेरियंस है वाटर मिलेंड पहले नहीं लगाया वेली दफ़ा लगा रहा हूँ जो भी रिजल्ट हुआ इंशालला आपके साथ शेयर करूंगा दोस्तों हमने सीड कवर कर लिया है पानी डालते हैं और सही से पानी डाल देंगे सही पूरी मॉहस हो जाए सब हॉल में जो कोकोपीट है सब मॉहस हो जाए कि कोई भी हौल रह न जाए अच्छे तरीके से पानी देंगे अज़ा कर दोस्तों ने पानी दे दिया है अब देखते हैं वेट के कब तत जर्मिनेट होते हैं यह सीड तो साथ दिन के बाद कुछ पूदे जर्मिनेट हो गए हैं तो मजीद वेट करते हैं तो थाइस दिन हो चुकी है पहले जो सीड लगाए थे हैबरेड थे वह जर्मिनेट नहीं हो पाए तो मैंने दूसरे सीड जो के आम वाटर मिलन लेकर उसके सीड निकाल के डाले थे यह वह हैं निसरे लगाए हैं वहराल कोई नहीं इसे गुजारा करते हैं देखते हैं क्या रिजाल्ट मिलता है इनका अगर्म ट्रांस्प्लांट कर्ट करने लगे हैं अगर्म ट्रांस्प्लांटिंग के लिए मैंने चार गमले लिया हैं जो के वारा इंच के हैं और दो टोकरियों में लगाऊंगा मैं अगर्म ट्रांस्प्लांट करते हैं एक टोकरी में तीन तीन पॉदे लगाएंगे और एक गमले में एक एक तो इसे साथ सर्म लगाएंगे टोकरी थाड़ी बढ़ी है तो इसमें तीन पॉदे हो जाएंगे तो जाला इसका रूट से थोड़ी कम है थोड़ा जाला ज्यादा होना चाहिए था जल्दी कर दिये रहे हैं और अब देखते हैं कैसे होता है यह तो दोस्तों मैंने ट्रांस्प्लांट कर दिये हैं और अब इनको और इन डालते हैं इन में जुस्तों पहला पानी जो है सही भर के देंगे हम ताके बोदे को पानी की कमी ना हो हुश्क मट्टी में जा रहा है तो पानी की कमी हो सकती है और मर सकता है भर के पानी देंगे हम करते हैं और देखते हैं कि यह कब तक बड़े होते हैं कुछ जो भी रिजल्ट होगा आपके साथ शेयर करोगा कि देखते हैं कि क्या होता आगा कि दूस्ता सीड़ लगाए हुए आज पंटा इस्तिम होगे हैं और जान की शकल अस्कियार कर रहे हैं अब कि प्लांट्स है कि बहुत शिलो ग्रोथ है कि अभी तो इस अब तो बहुत शिलो चल रहे हैं कि बहुत करेंगे देखेंगे कि आगे क्या रिजल्ट में काया रहे हुए सीड़ लोगा है वे दो महीने पंद्रा दिन हो गए है अब तो जान की शकल अक्तियार कर गए है और श्लावरिंग पर आ गया है अब चोटे चोटे तर्बूज भी नज़र आ रहे हैं कि अब बड़ी वैन हो गई है अब कि अब कि अब कि अब श्लावरिंगा यह है अब शाथ में मस्क मिलनके और भी जुड़ मुड़ हो गया है मिक्स हो गया है अब यह बेकेंग तो यह श्रूट लग रहा है चोटा चोटा भी यह बेकेंगे शाप नजर आ रहा है अब फ्रूटिंग शुरू हो गई है इस लावरिंग भी भरके हो रही है अब गमलों को और टोकरियों को एक ही जगा रख दिया मैंना सब वैन अपस में मिली गिया है अब करते हैं कि बड़े होते हैं और कितने टाइम लगता है इनको तो तो तीन मेंने पंदरा दिन हो चुके हैं आज और वाटर मिलन बड़ा तो नहीं हुआ च्टाई रह गया और मेरा इंदाजा है कि यह पक चुका है क्योंकि हर वाटर मिलन के साथ एक तार होती है जो कि सुख जाती है जैसे यह नजर आ रही है यह सुख जा है तो समय लें कि यह तर्बूज पक गिया है लाल हो गिया है यह देखें दोस्तों यह इसके निशानी है कि यह पक गिया है चोटा सा है लेकिन यह लाल होगा मेरा इंदाजा यह यह तो दोस्तों इसको तोर के हम देखते हैं कि इंदाजा सही है या नहीं इसको काटकर देखते हैं में दोस्तों आपके साथ शेयर कर रहा हूं देखिए छोटा सा तर्बूस था मगर लाल है बिल्कुल स्थी पकावा था ये इसकी सभी निशानी है इसकी तार जब सुख जाए साथ वाली बिल्कुल तर्बूस लाल हो जाता है दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो आपको अच्छे लगी है तो लाइक के जाएगा चैनल पर नएका सब्सक्राइब कर देजाएगा अप्यामा चलता हूँ अल्लाहाफिस